Welcome to MERI CLASS. Good morning दोस्तों, मैं महेंद्र विक्रम सिंह आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल MERI CLASS में स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग 13 सितंबर की महत्वपूर्ण घटनाओं को देखेंगे। उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चैनल को लाइक करना ना भूलिए, वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों को शेयर भी करिए। चलिए फिर लेते हैं 13 सितंबर की महत्वपूर्ण घटनाओं को। पहला क्वेश्चन, किस देश की सरकार ने सोशल नेटवर्किंग पर अफवाह फैलाने से लड़ने हेतु असोल चीनी या रियल शुगर नाम से एक अभियान शुरू किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। A Bangladesh, B Bharat, C Pakistan या डी चीन। तो किस देश ने असोल चीनी या रियल शुगर नाम से एक अभियान शुरू किया है, किसके खिलाफ है? तो ये सोशल नेटवर्किंग पर जो अफवाहें फैलाई जाती हैं उसके खिलाफ ये कार्यक्रम शुरू किया गया है। तो इसका आंसर ए सही है, बांग्लादेश। बांग्लादेश ने यह पहल शुरू की है। बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश ने कुछ समय पहले सहयोद्धा पहल भी शुरू की थी। कौन सी पहल? सहयोद्धा पहल, ये भी आप याद रखिएगा। सहयोद्धा पहल किससे संबंधित थी? ये कोरोना संक्रमित लोगों के इलाज के लिए प्लाज्मा की ऑनलाइन उपलब्धता किससे संबंधित थी? कोरोना मरीज जो थे उनमें प्लाज्मा की ऑनलाइन उपलब्धता से संबंधित थी। बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका है। क्या है बांग्लादेश की राजधानी? ढाका है। प्रधानमंत्री यहाँ की शेख हसीना है। कौन है भैया? प्रधानमंत्री यहाँ की शेख हसीना है। प्रधानमंत्री यहाँ की शेख हसीना है। राष्ट्रपति अब्दुल हमीद। और यहाँ की संसद आप याद रखिएगा, कई बार पूछा गया है कि यहाँ का संसद का नाम क्या है, तो यहाँ की संसद का नाम जातीय संसद है। क्या नाम है संसद का नाम? जातीय संसद है। 26 मार्च 1971 को बांग्लादेश पाकिस्तान से स्वतंत्र हुआ था। इसे पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। गंगा नदी को यहाँ पद्मा के नाम से जाना जाता है। 2018 में बांग्लादेश ने सभी सरकारी नौकरियों से आरक्षण को खत्म कर दिया था। तो ये पॉइंट्स भी आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। दूसरे नंबर क्वेश्चन पर आ जाइए। राजधानी ढाका है, मुद्रा टका, प्रधानमंत्री शेख हसीना, राष्ट्रपति अब्दुल हमीद, राष्ट्रगीत आमार सोनार बांग्ला है। जी बिल्कुल, यहाँ का राष्ट्रगीत क्या है? आमार सोनार बांग्ला है, जिसे रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा था। राष्ट्रपिता शेख मुजीबुर रहमान है। चलिए ये राष्ट्रपिता कौन है यहाँ के? शेख मुजीबुर रहमान को यहाँ का राष्ट्रपिता माना जाता है। भारत को सर्वाधिक स्पर्श करने वाला कोई देश है तो कौन सा देश है? बांग्लादेशी भारत को सबसे अधिक स्पर्श करता है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। कह रहा है क्वेश्चन, किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आत्महत्या आत्महत्या सुसाइड को रोकने के लिए देयर इज़ हेल्प नाम से एक सर्च प्रॉम्प्ट शुरू किया गया है। फेसबुक, अमेजॉन, ट्विटर, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कहाँ पर यह शुरू किया गया है। फेसबुक, ट्विटर, अमेजॉन, इंस्टाग्राम किस पर शुरू किया गया है? तो ये कार्यक्रम ट्विटर पे शुरू किया गया है। इंपॉर्टेंट है, ट्विटर ने आत्महत्या रोकने के लिए देयर इज़ हेल्प नाम से एक प्रॉम्प्ट शुरू किया है, सर्च प्रॉम्प्ट। ट्विटर की बात करें तो ट्विटर की स्थापना 2006 में हुई थी भैया। कब हुई? 2006 में इसकी स्थापना हुई थी अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को शहर में। कहाँ हुई थी? अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को शहर में ट्विटर की स्थापना 2006 में हुई थी। ट्विटर की बात करें तो ट्विटर विश्व का एक मात्र ऐसी कंपनी बन गई है जिसने वर्क फ्रॉम होम की सुविधा सभी को उपलब्ध कराई है। वर्क फ्रॉम होम की सुविधा देने वाली पहली कंपनी है ये, तो ये भी आप याद रखिएगा। ट्विटर के नाम पर हाल ही में एक परजीवी के भी नाम रखा गया था, एक नया परजीवी खोजा गया था, कवक खोजा गया था, जिसका नाम ट्विटर रख पर रखा गया था। तो इतने पॉइंट्स आप इससे याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। तीसरे नंबर पर, किस देश द्वारा ओमान सागर में जोल्फ्रेक 99 नामक एक नौसेना अभ्यास किया जा रहा है? किस देश द्वारा एक बात की जा रही है? ए ईरान, बी चीन, सी यमन, डी मिस्र। तो ये अभ्यास आपका जो जोल्फ्रेक नामक 99 क्रम का है, नाम है इसका जोल्फ्रेक 99, नौसेना द्वारा संपन्न हो रहा है। ये कहाँ पर संपन्न हो रहा है? ईरान में आपका ये संपन्न हो रहा है। कहाँ पर? ईरान में। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, एशिया के सबसे बड़े एयर शो का आयोजन 2021 में किस भारतीय शहर में किया जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक इक्कीस में कहाँ पर होगा सबसे बड़ा एयर शो? एयर इंडिया 2021 नाम दिया गया है। किस भारतीय शहर में होगा? बंगलौर, पुणे, जयपुर या प्रयागराज? तो इसका आयोजन कहाँ पर होगा? बंगलुरु शहर में इसका आयोजन होगा। कर्नाटक में यह शहर स्थित है। बंगलुरु में ही कुछ समय पहले ई अपशिष्ट केंद्र स्थापित किया गया था। ई अपशिष्ट केंद्र स्थापित किया गया था। तो कर्नाटक के बेंगलुरु शहर में एयर इंडिया 2021 का सबसे बड़ा एशिया का शो आयोजित किया जाएगा। हाल ही में हुबली में 1400 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म बनने की शुरुआत हुई है, जो भारत का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म होगा। यहाँ के सीएम वी एस येदियुरप्पा हैं। कर्नाटक के सीएम कौन है? वी एस येदियुरप्पा हैं और गवर्नर वाजू भाई आर वाला है। विधानसभा की यहाँ पर 225 सीटें, लोकसभा की यहाँ पर 28 सीटें और राज्यसभा की 12 सीटें हैं। याद रखिएगा, कर्नाटक ने ही स्वास्थ्य रजिस्टर कार्यक्रम शुरू किया था। इसका गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था और यहाँ की राजधानी व सबसे बड़ा नगर बेंगलुरु है। बेंगलुरु में ही पहली ई रिसाइकिल हब भी स्थापित की गई है। तो इतने पॉइंट्स आप कर्नाटक या बेंगलुरु से याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। अगला प्रश्न ले लेते हैं। स्टार्टअप रैंकिंग 2019 हाल ही में जारी हुई, जिसमें सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किस राज्य का रहा है? तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि स्टार्टअप की जो रैंकिंग जारी हुई है हाल ही में, तो उसमें तीन श्रेणियां बनाई गई हैं, एक्स वाई करके। एक्स का मतलब सर्वश्रेष्ठ, वाई का मतलब उत्तर, उत्तम श्रेणी और फिर बेहतर श्रेणी। तो उसमें सबसे जो पहला स्थान दिया गया है किसको दिया गया है? सबसे अच्छा स्थान अगर हम पूछे तो किसको मिला है? तो ये स्थान आपका किसे दिया गया है? गुजरात शहर को ये स्थान मिला है। तो इतना स्टार्टअप रैंकिंग में और फिर एक श्रेणी में सबसे सर्वश्रेष्ठ। फिर दूसरे नंबर पर अगर हम बात करें वाई श्रेणी में, तो वाई श्रेणी में सब सर्वश्रेष्ठ के बाद उत्तम श्रेणी में कर्नाटक का स्थान है, केरल का है और बेहतर श्रेणी में पहले स्थान पर बिहार का स्थान है। तो स्टार्टअप रैंकिंग 2019 आप याद रखिएगा कि सर्वश्रेष्ठ कौन सा रहा? गुजरात। पिछली वर्ष भी गुजरात ही स्टार्टअप रैंकिंग में पहले स्थान पर था, दूसरे स्थान पर कर्नाटक, फिर केरल। तो ये वाई श्रेणी के उत्तम कैटेगरी में है और ये बेहतर श्रेणी के पहली कैटेगरी में शामिल हैं। गुजरात की बात करें तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, सबसे बड़ा नगर यहाँ का अहमदाबाद है। इसका गठन 1 मई 1960 को हुआ था। कब हुआ था? तो 1 मई 1960 को गुजरात का गठन हुआ था। विजय रूपानी यहाँ के सीएम है। कौन है? तो विजय रूपानी यहाँ के सीएम हैं। राज्यपाल आचार्य देवव्रत हैं। राज्यपाल आचार्य देवव्रत हैं। विधानसभा की एक सौ बयासी सीटें और लोकसभा की यहाँ पर 26 सीटें हैं। राज्यसभा की बात करें तो 11 सीट है। यह पाकिस्तान के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी बनाता है। हाल ही में इसने गैस पर 16 परसेंट की छूट दी है। तो ये पॉइंट्स आप याद रखिएगा। गुजरात से लेते हैं अगला प्रश्न। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। अगला प्रश्न है, पलकडेंसिस नामक छिपकली की नई प्रजाति किस राज्य में खोजी गई है?
तो ये एक छिपकली की नई प्रजाति है पलक्कडेंसिस। पलक्कड़ जो जिला है आपका वो उसी जन वहीं पर खोजी गई है, इसलिए इसका नाम रखा गया है पलक्कडेंसिस। अगर हम ऑप्शन की बात करें तो केरल, गोवा, त्रिपुरा, तमिलनाडु, तो ये केरल के पलक्कड़ जिले में छिपकली की नई प्रजाति खोजी गई है। अभी हाल ही में चींटी की नई प्रजाति खोजी गई थी, वो कहाँ पर खोजी गई थी? तो वो गोवा में खोजी गई थी। नेत्रावली अभ्यारण्य में चींटी की नई प्रजाति मिली थी और ये छिपकली की प्रजाति है केरल के पलक्कड़ जिले में मिली है। तो ये आप ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। केरल की बात करें तो केरल की राजधानी त्रिवेंद्रम है। इसे स्पाइस गार्डन भी कहा जाता है। साइलेंट वैली, चुपचाप घाटी, शांत घाटी केरल में ही स्थित है। केरल के इस वर्तमान समय में सीएम पी विजयन हैं, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हैं। इसका गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था, जहां पर लोकसभा की 20 सीटें और राज्यसभा की 9 सीटें हैं। विधानसभा की 140 सीटें हैं। यहाँ पर कितनी हैं? 140 सीटें हैं। सी आर लेखा पहली महिला डीजीपी बन गई हैं यहाँ की। विश्वास मेहता को केरल का राज्य सचिव बनाया गया है। तो इतने पॉइंट्स आप केरल से याद रखिएगा। स्वास्थ्य में ये बेहतर स्थान है इसका, सबसे ज़्यादा केरल का पहला स्थान है। साक्षरता में भी केरल का पहला स्थान है। बेबी शिशु के लिए विश्व में पहला स्थान इसको प्राप्त है। सौहार्द में बेबी फ्रेंडली स्टेट कहा जाता है इसे। जनसंख्या घनत्व में भी इसका स्थान है। चलिए अगले बात, अगला प्रश्न ले लेते हैं। वर्ष 2020 में निम्नलिखित में से किसकी 125वीं जयंती है? विनोबा भावे, भारतेंदु हरिश्चंद्र, बी डी सावरकर या दयानंद सरस्वती जी। तो किसकी है? तो विनोबा भावे की 125वीं जयंती है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दयानंद सरस्वती की 127वीं जयंती है। तो ये कुछ पॉइंट्स थे कि 125वीं जयंती किसने मनाई है, तो विनोबा भावे के। भूदान आंदोलन जो था उसकी शुरुआत विनोबा भावे जी ने की थी। चलिए, किस अरब देश में इजराइल के साथ संबंध स्थापित किए गए हैं? किस अरब देश ने स्थापित किए हैं हाल ही में? यमन, बहरीन, मिस्र, तुर्की। तो बहरीन ने इजराइल के साथ संबंध स्थापित किए हैं और यह संबंध स्थापित करने वाला दूसरा अरब देश बन गया है। इससे पहले सऊदी अरब ने भी इजराइल से संबंध स्थापित किए थे। बहरीन से पहले संयुक्त अरब अमीरात ने घोषणा की कि वह इजराइल के साथ संबंध स्थापित करेगा। बहरीन फारस की खाड़ी में बसा देश है। यहाँ की राजधानी मनामा, मुद्रा बहरीन दिनार है और प्रधानमंत्री खलीफा बिन सलमान अल खलीफा हैं। तो ये पॉइंट्स आप याद रखिएगा। अगला ले लेते हैं।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नौ नंबर प्रश्न में, हाल ही में एनएसओ द्वारा साक्षरता रिपोर्ट जारी की गई, जिसमें सबसे खराब स्थिति किस राज्य की है? 2011 की जनगणना आई थी, उसमें साक्षरता में सबसे खराब स्थिति किसकी थी? बिहार की थी, लेकिन अब आंकड़ा बदल गया है। इस बार सबसे खराब स्थिति किसकी रही है? तो सबसे खराब स्थिति आंध्र प्रदेश की रही। किसकी रही? आंध्र प्रदेश की स्थिति सबसे यहाँ पर खराब रही है। अब देखिए बात करते हैं हम लोग आंध्र प्रदेश की। आंध्र प्रदेश ने हाल ही में ऑनलाइन अपशिष्ट एक्सचेंज लॉन्च किया था। यहाँ की राजधानी हैदराबादी, हैदराबाद है, लेकिन कुछ समय पश्चात अमरावती बनेगी। मुख्यमंत्री जगमोहन रेड्डी हैं, राज्यपाल विश्वभूषण हरिश्चंदन हैं। विधानसभा की 175 सीटें, लोकसभा की 25 और राज्यसभा की यहाँ पर 11 सीटें हैं। यहाँ का सबसे बड़ा विशा, नगर विशाखापत्तनम है। विशाखापत्तनम में ही भारत का सबसे गहरा बंदरगाह स्थित है। यहाँ का राज्य नृत्य कुचिपुड़ी है। तीन राजधानी वाला यह एकमात्र राज्य है और तीन राजधानियों वाला मात्र एक देश दक्षिण अफ्रीका है। कार्यपालिका राजधानी विशाखापत्तनम, विधानसभा अमरावती और न्यायिक राजधानी कुरनूल में स्थापित होगी। यहाँ के प्रमुख पर्यटन स्थलों में सालारजंग संग्रहालय, चार मीनार, गोलकुंडा का किला, हुसैन सागर झील और तिरुपति मंदिर आंध्र प्रदेश में ही स्थित हैं। तो आंध्र प्रदेश में साक्षरता दर सबसे कम पाई गई है एनएसओ के आंकड़ों के अनुसार। हाल ही में रिपोर्ट जारी की गई है, तो इम्पोर्टेंट है। अगर हम बात करें कि सर्वश्रेष्ठ स्थान किसका रहा, तो सर्वश्रेष्ठ स्थान केरल का रहा। देख लीजिए, घरेलू सामाजिक उपभोग राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण एनएसएस के पचहत्तरवें दौर के हिस्से के रूप में भारत में शिक्षा जुलाई 2017 से जून 2008 तक रिपोर्ट तैयार की गई। केरल फिर से देश में सबसे अधिक साक्षर राज्य रहा, इसके पश्चात दिल्ली रहा। तो केरल फिर दिल्ली, और इसके पहले बात करें तो पहले केरल था, फिर दूसरे नंबर पर मिजोरम था, लेकिन इस बार क्या है, केरल के बाद दिल्ली आ गया है। दिल्ली के बाद उत्तराखंड है, हिमाचल प्रदेश है, असम है के साथ छियानवे दशमलव दो परसेंट साक्षरता थी। यह सर्वेक्षण राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यक्रम मंत्रालय द्वारा आयोजित किया गया था। तो अब इम्पोर्टेंट पॉइंट्स था, केरल आप याद रखिएगा दूसरे नंबर पर दिल्ली, तीसरे नंबर पर उत्तराखंड। आंध्र प्रदेश छाछठ दशमलव चार परसेंट पर सबसे प्रदर्शन खराब करने वाला राज्य रहा। इसके बाद राजस्थान और इसके बाद बिहार तीसरे नंबर में आ गया है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बिहार पहले सबसे निचले स्थान पर था, अब दो अंकों की उसने सुधार की है। और आंध्र प्रदेश सबसे खराब प्रदर्शन वाला रहा। तेलंगाना चौथे स्थान पर है। उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर पाँचवें नंबर पर है, तिहत्तर परसेंट।
और फिर मध्य प्रदेश आपका छठे स्थान पर है। तो याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, बिहार नीचे से तीन क्रम, ऊपर से तीन क्रम याद रखिएगा, केरल, दिल्ली और हिमाचल प्रदेश। तो चलिए, सॉरी उत्तराखंड, ये आप इतने पॉइंट्स यहाँ से याद रखिएगा। ये रहा आपका आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश इधर आपका जो है इस तरफ बंगाल की खाड़ी है समुद्र तटीय, और इस तरफ आपका अरब सागर है, नीचे आपका क्या स्थित है, हिंद महासागर स्थित है। तो आंध्र प्रदेश आपका एक समुद्र को स्पर्श करने वाला। भारत में देख लीजिए, अभी भारत की साक्षरता दर अभी तिहत्तर परसेंट थी, अब जो आंकड़ा आया है उसमें कितनी हो गई है, सत्तर दशमलव सेवन परसेंट भारत की साक्षरता दर है। ग्रामीण क्षेत्रों में छिहत्तर दशमलव पाँच परसेंट और शहरी क्षेत्रों में सत्तासी दशमलव सात परसेंट है। तो इतनी वस्तु आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, यहाँ से जरूर क्वेश्चन बनेगा। अगला है breaking the cooking at the rate forty पुस्तक के लेखक कौन है? Radha M Nair, Karan Johar, Pope Francis, Richa Chadha. तो इसे राधा एम नायर ने लिखा है। करण जौहर ने भी हाल ही में एक पुस्तक लिखी है और पोप फ्रांसिस ने भी पुस्तक लिखी है। तो आप इसको कमेंट बॉक्स पर लिख भेजें। जिन लोगों ने पिछले वीडियो देखे हैं तो उनको ये मालूम होगा कौन सी पुस्तक इन दोनों ने लिखी थी। चलिए अगला प्रश्न ले लेते हैं। संवत उपनिषद और अक्षर यात्रा नामक पुस्तक किसने लिखी है? ये इंपॉर्टेंट है। हाल ही में नरेंद्र मोदी जी ने पत्रिका गेट का उद्घाटन जयपुर में किया था, उसी दौरान इन दोनों पुस्तकों का भी उद्घाटन उन्होंने ही किया था। तो ये पुस्तक के लेखक कौन है? संवत उपनिषद और अक्षर यात्रा, गुलाब कोठारी, रामचंद्र गुहा, राजदीप सरदेसाई या अरविंद आडिगा। तो इसका आंसर है गुलाब कोठारी। गुलाब कोठारी जी ने इनको लिखा था। पत्रिका गेट का उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी ने जयपुर में किया, वहीं पर इस पुस्तकों का भी उद्घाटन मोदी जी द्वारा किया गया है। तो याद रखिएगा, ग्यारह नंबर। बारह नंबर ले लेते हैं। मेट्रो को फीडर सेवा के रूप में जल परिवहन को एकत्रित करने वाला शहर कौन सा बन गया है? ए विशाखापत्तनम, बी कोची। तो इसका बी नंबर ही सही है, कोची आंसर पहला शहर बन गया है। कोच्चि को अरब सागर की रानी भी कहा जाता है। यह केरल में स्थित है। केरल अरब सागर को स्पर्श करता है और केरल से संबंधित आपने सारी बातें पढ़ी ली हैं ऊपर। राजधानी त्रिवेंद्रम है, है ना। सी आर लेखा पहली महिला डीजीपी बनी है। तो चलिए अब कोई बात नहीं, ऊपर से है, डिस्क्रिप्शन से आप इसका डाउनलोड भी कर सकते हैं इसकी पीडीएफ। चलिए, भारत का सबसे बड़ा पिगरी मिशन किस राज्य में शुरू किया गया है? तो सुअर के मांस के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने के लिए ये कार्यक्रम शुरू किया गया है, पिगरी मिशन। ये भारत का सबसे बड़ा कार्यक्रम है। इसे किस राज्य में शुरू किया गया है? मेघालय, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड या राजस्थान। तो इसे मेघालय राज्य में शुरू किया गया है। कहाँ पर शुरू किया गया है? मेघालय में शुरू किया गया है। इतना पॉइंट्स आप याद रखिएगा। मेघालय में ही भारत में विश्व की सर्वाधिक वर्षा क्षेत्र मासिनराम स्थित है। यहीं पर गारो खासी नामक पहाड़ियाँ हैं।
चलिए, यूनिसेफ द्वारा बाल अधिकार संरक्षण के लिए चलाया जा रहा है कार्यक्रम फॉर एवरी चाइल्ड, उसका ब्रांड एम्बेसडर या उसके लिए ब्रांड एडवोकेट किसे नियुक्त किया गया है? सलमान खान, आयुष्मान खुराना, अमिताभ बच्चन या कंगना रनौत? तो आयुष्मान खुराना जी को इसका क्या चुना गया है? ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है बाल अधिकार संरक्षण के लिए। यूनिसेफ की बात करें तो ये इसका मुख्यालय यूनिसेफ का कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट है, मुख्यालय बहुत बार आया है। तो यूनिसेफ का मुख्यालय आप याद रखिएगा न्यूयॉर्क शहर में है। United Nation Emergency Children Fund जो है ये इसका नाम है। तो चलिए अगला प्रश्न ले लेते हैं। महामारी संबंधी तैयारियों और प्रतिक्रिया के लिए गठित डब्ल्यू एच ओ के पैनल में किस भारतीय को शामिल किया गया है? W H O World Health Organization की बात की जा रही है, विश्व स्वास्थ्य संगठन 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। तो प्रीति सूदन को इसमें शामिल किया गया है, तो इम्पोर्टेंट है, ये भारतीय महिला हैं। कृतिका पांडे की बात करें तो भारतीय मूल के हैं और इन्हें एशिया में अभी और एशिया में लेखन के लिए सम्मानित किया गया है। श्री आर लेखा हाल ही में केरल की डीजीपी बनी है और ये केरल की पहली महिला डीजीपी हैं। तो इतने पॉइंट्स आप याद रखिएगा। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है, 1948 में इसकी स्थापना हुई थी और डब्ल्यू एच ओ के जो प्रमुख थे हाल ही में उन्होंने इस्तीफा दे दिया था, तो कोई बात नहीं, इतने पॉइंट्स आपको याद रखना है। प्रीति सूदन को इसमें शामिल किया गया है। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए, दोस्तों को अधिक से अधिक शेयर करिए। ये प्रीति सूदन हैं जिन्हें डब्ल्यू एच ओ के महामारी से संबंधित और उनकी तैयारियों से प्रतिक्रिया से संबंधित जो पैनल गठित किया गया है उसमें इनको सदस्य के रूप में शामिल किया गया है। तो चलिए वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों को अधिक से अधिक शेयर करिए। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए आप सभी का।